तो फ्रेंड्स, ये हमारा गर्मा गर्म हरे मटर की दाल की रेसिपी बनके तैयार है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो इस रेसिपी के लिए फ्रेंड्स हमने लगभग 300 ग्राम से 400 ग्राम के आसपास हमने हरा मटर लिया है और उसे छील के हम दाने को निकाल लेंगे, जो हरे छिमड़ी वाले होते हैं। तो सारे दाने को हम निकालने के बाद हम इसे एक मिक्सी जार में ग्राइंड करेंगे और ग्राइंड हम इतना करेंगे ताकि ये दरदरा रहे। कुछ दाने खड़े भी हों तो चलेगा, लेकिन इसे दरदरा ही ग्राइंड करेंगे। इसमें थोड़ी सी हम पानी ऐड कर लेंगे क्योंकि ये ग्राइंड करने में थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। तो हम पानी थोड़ी सी ऐड कर लेंगे। पानी हमने लगभग एक गिलास के आसपास ऐड किया है इसमें। तो अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए फाइनली हमारा ग्राइंड हो गया है। तो ये देखिए कितना दरदरा है, आप को देखने से अंदाज़ा लग गया होगा। तो इसी तरीके से अब ग्राइंड कर लेंगे। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए हमने एक फ्राई पैन लिया है, आप चाहे तो इसे तो उसमें हम डाल के इसे हम इसे बॉयल करेंगे और इसमें हम पानी डाल लेंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे लगभग 10 से 12 मिनट तक, ताकि ये जो हमारा कच्चापन इसका निकल जाए और पक जाए। तो पानी आप अपने हिसाब से थिकनेस इसका कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए अब हम यहाँ पे 4 से 5 हमने लहसुन की कलियाँ और 4 से 5 हमने हरी मिर्च को इस प्रकार से काट करके इसमें डाला है। उसके बाद हम इसे बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे और इसे लगभग 10 से 15 मिनट तक उबाल आने तक पकाएंगे। और इसमें हम नमक डाल देंगे इसी स्टेज पे फ्रेंड्स। और नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से पकाएंगे। तो इसे आप चाहे तो कवर करके भी पका सकते हैं, हमने यहाँ पे कवर करके पकाया है। ये लगभग 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे हम इसे। तो कवर डालने के बाद ये देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। तो आप इसी तरीके से इसे पका लें ताकि इसका सारा कच्चापन निकल जाए और इसका स्वाद भी जो है बहुत ही बढ़िया लगेगा। इस प्रकार से आप बनाएंगे तो। अब जनरली मटर की रेसिपी बहुत बनाए होंगे, लेकिन इस प्रकार से बिना मसाले का ये मटर के दाल की रेसिपी बना के देखें, बहुत ही मज़ा आने वाला है। रोटी के साथ, चावल के साथ आप खा सकते हैं इस तरीके की रेसिपी को। ये देखिए कितना बढ़िया इसमें उबाल आ गया है। तो उसके बाद हम इसे इसी प्रकार से चलाते रहेंगे कुछ देर। अब बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि नीचे सटने ना पाए, क्योंकि पानी थोड़ी सी कमी होने के बाद ये अंदर से चिपक जाएगा। तो ये देखिए हमारा फाइनली पक गया है ये। तो इसका कलर थोड़ा सा चेंज होगा, तो आप इसको इग्नोर करेंगे। आप चाहे तो कलर आपको पसंद हो तो हल्दी भी डाल सकते हैं।
आप, हमने यहाँ पे थोड़ा सा तेज़ पत्ता भी ऐड किया था फ्रेंड्स, उसका वीडियो कट हो गया। तो अब हम इसमें तड़का लगाएँगे तो उसके लिए तेल गरम करके थोड़ी सी हींग डालेंगे, फिर लहसुन की कलियाँ आठ से दस हमने लिया, उसे बारी बारी काटा है। उसके बाद फिर हम इसमें सूखी मिर्च ऐड करके खरा जीरा ऐड करेंगे। और खरा जीरा ऐड करने के बाद हम इसे, इसमें हम थोड़ी सी इसे पहले चला लेंगे। उसके बाद हम थोड़ी सी यहाँ पे सब्ज़ी मसाला ऐड करेंगे फ्रेंड्स। तो थोड़ी सी सब्ज़ी मसाला, आप चाहे तो गरम मसाला भी यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन सब्ज़ी मसाला डालने के बाद इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। तो ये देखिए फाइनली हमारा ये तड़का तैयार है। आप यहाँ पे घी से भी कर सकते हैं इसे, तो हमने यहाँ पे सरसों तेल से ही किया है। तो सारे तड़के को हम इसमें डाल देंगे। तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए मिलने के बाद ये देखिए बगैर तेल बगैर मसाले का ये कितना बढ़िया ये बनके तैयार हुआ है। तो लास्ट में हम यहाँ पे थोड़ी सी हरी धनिया ऐड करके इसे अच्छे से और मिला लेंगे और ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो आप इसका कलर पे ना जाए क्योंकि ये बगैर मसाले का बना है। कलर आपको देखने से थोड़ा सा इसका डिश लग रहा होगा कलर, क्योंकि उबाल होने के बाद थोड़ा सा पकने के बाद मटर का कलर चेंज भी हो जाता है। तो ये फाइनली हमारा मटर के दाल की रेसिपी बनके तैयार है फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।